So hello friends, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों मैं prince dwivedi एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हूं। दोस्तों जैसा कि हमने पिछली वीडियो में देखा था कि पिछली वीडियो में हमने transferofpropertyact के इंट्रोडक्शन, नेचर, उसकी एप्लीकेबिलिटी और नॉन एप्लीकेबिलिटी के बारे में बात की थी। वो इंट्रोडक्टरी वीडियो थी दोस्तों, ठीक है। तो आज हम दोस्तों इस वीडियो में section 2 of the transferofpropertyact को डिस्कस करने वाले हैं और बहुत ही अच्छे से मैं आपको समझाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना और लिंक डिस्क्रिप्शन में telegram channel की दी हुई है, अगर आप चाहते हो तो वहाँ भी ज्वाइन हो सकते हो। वहाँ पे आपको आपके हमारे नोट्स अच्छे से मिल जाएंगे। और दोस्तों वीडियो को लाइक भी करना और कमेंट में बताना कि आपको समझ में आया कि नहीं आना। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों section2 जो है transferofpropertyact वो कहता है, इसकी जो हेडिंग है वो ये है कि रिपील ऑफ एक्ट्स, अधिनियमों का निरसन, मतलब कुछ इनैक्टमेंट्स या फिर कुछ एक्ट्स को ये रिपील करता है, ठीक है। तो क्या बोलता है ये कि section2 बोलता है कि मैं उन सारे इनैक्टमेंट्स को रिपील करता हूं जो transferofpropertyact के शेड्यूल में दिए हैं। transferofpropertyact का शेड्यूल आपको लास्ट पेज में बी आर एक्ट के बुक में मिल जाएगा दोस्तों। तो वहां पे जितने भी इनैक्टमेंट दिए हुए हैं उन सारे इनैक्टमेंट को section2 रिपील करता है, ठीक है दोस्तों। लेकिन कुछ चीजें हैं जिनको रिपील नहीं करता है, वो चीजें क्या है? पहला है कि नॉट एक्सप्रेसली रिपील्ड। मैं इसकी बी आर एक्ट से वर्डिंग पढ़ता हूं दोस्तों। The provisions of any enactment not hereby expressly repealed. ये section2 कहता है कि वो चीज़ें रिपील नहीं मानी जाएंगी जिन चीज़ों को मैंने एक्सप्रेस तरीके से बताया ना हो, मतलब जिनको मैंने एक्सप्रेसली ना बताया हो कि ये रिपील है, उनको रिपील नहीं माना जाएगा। क्लियर है दोस्तों। दूसरा क्या बोलता है, any term incident of contract और constitution of property which is consistent with the transferofpropertyact, ठीक है। इसकी वर्डिंग पढ़ता हूं दोस्तों। एनी टर्म्स और incidents of any contract और constitution of property which are consistent with the provision of this act and are allowed by the law for the time being in force. कहने का मतलब दोस्तों इसको ऐसा समझो कि transferofpropertyact से पहले अगर दो बंदों के बीच में कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर हुई है किसी कॉन्ट्रैक्ट के जरिए और उनके ट्रांसफर होने में कोई प्रॉब्लम नहीं आई, ठीक है, और जब ये transferofpropertyact लागू हो गया, ठीक है दोस्तों, तो अगर वो जो कॉन्ट्रैक्ट किया गया था उन दोनों के बीच में वो कंसिस्टेंट है with the provision of the transferofpropertyact, मतलब कि transferofpropertyact के प्रावधानों के खिलाफ नहीं जाता है, तो उसको रिपील नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर वो कॉन्ट्रैक्ट जो transferofpropertyact के आने से पहले किया गया है वो अगर उसके खिलाफ जाता है, किसके, transferofpropertyact के प्रावधानों की प्रोविजंस के खिलाफ जाता है, तो फिर उसको रिपील माना जाएगा, अन्यथा रिपील नहीं माना जाएगा। क्लियर है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्या बोलता है, इसकी वर्डिंग में पढ़ता हूं आपको कि Any right or liability arising out of a legal relation constituted before this act comes into force or any relief in respect of any such right or liability. तो दोस्तों कहने का मतलब कि अगर कोई राइट या फिर कोई लायबिलिटी अराइज हो रही है transferofpropertyact से पहले, कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, उनके बीच में अगर कोई राइट या कोई लायबिलिटी अराइज हो रही है, ठीक है, तो transferofpropertyact उसको इंटरफेयर या फिर अफेक्ट नहीं करेगा, उसको रिपील नहीं करेगा। क्लियर है दोस्तों? लास्ट क्या बोलता है दोस्तों, transfer which is effected by the operation of law. देखो दोस्तों, मान लो कोई भी ट्रांसफर किया जा रहा है वो बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ किया जा रहा है। ऑपरेशन ऑफ लॉ क्या होता है, हमने पिछली वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा है, ठीक है। जब कोर्ट डिक्री या फिर कोई ऑर्डर देकर कोई प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करती है तो उसको बोला जाता है ऑपरेशन ऑफ लॉ के द्वारा। तो जब ऑपरेशन ऑफ लॉ के द्वारा कोई भी ट्रांसफर किया जा रहा है तो वहां भी transferofpropertyact अफेक्ट नहीं करेगा, इंटरफेयर नहीं करेगा, उसको रिपील नहीं करेगा, ठीक है दोस्तों। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है दोस्तों, लास्ट वाले का एक एक्सेप्शन है कि सेक्शन 57 के अंतर्गत transferofpropertyact अफेक्ट करेगा। अगर सेक्शन 57 के अंतर्गत ऑपरेशन ऑफ लॉ के द्वारा कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर की जा रही है तो वहां पे जो transferofpropertyact के प्रोविजन अफेक्ट करेंगे, उसको रिपील करेंगे। क्लियर है दोस्तों? तो ये था दोस्तों हमारा section2। एक चीज और बची है दोस्तों, section2 ये भी बोलता है कि जो transferofpropertyact का चैप्टर 2 है, चैप्टर 2 में जितने भी प्रोविजन दिए हैं वो मोहम्मदन लॉ को अफेक्ट नहीं करेंगे, मतलब जो मुस्लिम लॉ है उसको प्रभावित नहीं करेंगे। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आई होगी। आगे हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए, धन्यवाद।